आप सबको नमस्कार, जयभीम दोस्तों, कैसे हो? आज मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, दिवाली आने वाली है और हमारी दिवाली भी शुरू होने वाली है, क्योंकि एक हाउस वाइफ की दिवाली ना एक किचन से ही शुरू होती है, बनाने से कहो या फिर साफ़ सफाई से कहो। तो चलो आज देखते हैं हम लोग कि किचन की साफ़ सफाई हम लोग कैसे करते हैं। तो ये मैंने किचन का सारा सामान जितना भी रखा रहता है हमारा, ये मैंने दूसरे कमरे में अलग से निकाल दिया है, ताकि किचन पूरा खाली हो जाता है तो हमें साफ़ सफाई करने में अच्छा रहता है। और डस्ट वगैरह जितनी भी रहती है ना, पूरी बहुत अच्छे से साफ़ सफाई हो जाती है, क्योंकि जहाँ पे भी खाली जगह रहती है वहाँ की साफ़ सफाई बहुत अच्छे से हो जाती है। तो ये मैंने पूरी रेक वगैरह और ये किचन का जितना भी जो सामान था पूरा बाहर निकाल लिया है। ये आप देख पा रहे होंगे कि ये पूरा रेक मेरी पूरी खाली हो चुकी है, जैसे किचन रेक वगैरह पूरी खाली कर ली है मैंने। और उसके बाद में ये जो बर्तनों जो निकाले थे उनको भी मैंने साफ़ करके पूरा धूप दिखाने के लिए रख दिया है, क्योंकि इसमें बहुत से ऐसे जो बर्तन है जो कि हमें ना साल में एक ही बार यूज करना होता है, लेकिन फिर भी हमें बहुत संभाल कर रखना होता है। और फिर उसकी सफाई हम लोग दीपावली के समय में ही करते हैं, क्योंकि भले ही ना साल में एक बार यूज हो लेकिन दूसरे से मांगना न पड़े, इसलिए हमें स्टोर करके रखना होता है। तो हम लोग सभी लोग ऐसे ही करते हैं, क्योंकि हाउस वाइफ कभी ये नहीं सोचती है कि मेरे घर में मतलब जो भी हमें आवश्यकता वाली चीज़ें हैं वो हमें चाहिए ही होती है, क्योंकि भले ही साल में एक बार यूज क्यों ना हो। तो ये मेरे पूरे बर्तन वगैरह सफाई हो चुकी है। और उसके बाद में फिर हम लोग आते हैं गैस के पास में। अब गैस तो हम डेली यूज करते हैं तो डेली सफाई भी होती है, लेकिन दीपावली का समय है ना, तो मतलब कुछ भी थोड़ा भी दाग अगर रह जाए ना तो ऐसा लगता है कि दीपावली आ गई है और हमारी सफाई बहुत अच्छे से हमें करना है। इस प्रकार से हम लोग कितनी भी थकान हो जाए दिन भर हम लोग करते रहते हैं, क्योंकि दीपावली के समय में ना कब समय निकल जाता है पता ही नहीं चलता है काम की वजह से। और आठ बजे या नौ बजे हमें ऐसा पूरा फ्री होकर फिर नहा धोकर फिर खाना वगैरह हम लोग बनाते हैं। तो ये देखो, मैं सिंपल ही तरीके से अपने झाड़ू से इसकी सफाई कर रही हूँ किचन की। और किचन की सफाई होने के बाद में आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, क्योंकि मेरी पूरी गैस की सफाई जैसे हम लोग कैसे करते हैं, क्योंकि बहुत जल्दी नॉर्मल हम लोग डेली करते हैं, इसलिए ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा इसमें और बहुत आसानी से भी हो जाती है। तो इस प्रकार से हम लोग ना किचन की बहुत अच्छे से सफाई कर लेते हैं। और सफाई करने के बाद में फिर हम लोग की जो दिवाली होती है ना, वो खुशी की नहीं होती है, वो पूरी थकान की दिवाली होती है, क्योंकि अभी ये पूरी साफ़ सफाई चल रही है। साफ़ सफाई करने के बाद में फिर बनाने का समय आ जाएगा कि दिवाली पे नए नए पकवान बनाना है। कभी सबकी अलग अलग फरमाइश होती है तो फरमाइश के अनुसार फिर हमें अलग से मिठाई वगैरह भी बनाना होता है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग फिर उसमें लगे होते हैं। शॉपिंग करना है तो शॉपिंग करने में लग जाते हैं। तो इस प्रकार से हमारी दिवाली तो एक हाउस वाइफ की दिवाली तो दोस्तों मैं बता ही नहीं सकती कि कैसे होती है, क्योंकि और बहुत अच्छा भी लगता है क्योंकि हमारे घर की जो साफ़ सफाई होती है ना दीपावली के समय में बहुत अच्छे से इतना अच्छा क्लीन क्लीन हो जाती है और बहुत अच्छा भी लगता है। ऐसा लगता है कि पूरे साल का जो कचरा रहता है ना वो पूरा इकट्ठा हमारा दीपावली में निकल जाता है, पूरा खाली खाली घर लगता है और फिर ऐसा लगता है कि यहाँ से खाली हो गया है, अब यहाँ कोई नई चीज़ आ जाना चाहिए। तो बस फिर उसी की तैयारी में हम लोग फिर लग जाते हैं और इस प्रकार से हमारी पूरी तैयारी और पूरे किचन की सफाई अब धीरे धीरे कंप्लीट हो चुकी है, क्योंकि ये लास्ट ही होती है किचन की सफाई, हम लोग लास्ट में ही करते हैं। तो आज का मेरा वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.